स्वागत है आप सभी का tech study ITI YouTube channel पर। DCSEM जो कि एटॉमिक एनर्जी डिपार्टमेंट के अंतर्गत आने वाला एक विभाग है, जिसका अगर नाम देखें तो है निर्माण सेवा एवं संपदा प्रबंध निदेशालय। इसकी तरफ से ITI pass out, diploma pass out और ग्रेजुएट कैंडिडेट के लिए वैकेंसी आई थी, जिसका कि सिलेक्शन रिटन एग्जाम के बेसिस पे होना था। And ITI pass out candidates के लिए जो वैकेंसी थी वो थी आपकी टेक्नीशियन बी की, तो उसका भी रिजल्ट जारी किया जा चुका है। तो अगर आप लोग भी इसमें जो है शामिल हुए थे एग्ज़ाम में तो आप यहाँ पे रिज़ल्ट जो है अभी डाउनलोड करके देख सकते हैं। आप देख सकते हैं technical officer C, scientific assistant B and यहाँ पे टेक्नीशियन बी जो है, जो रिक्रूटमेंट था उसका यहाँ पे रिज़ल्ट जो है वो जारी किया जा चुका है स्क्रीनिंग टेस्ट का। आइए देखते हैं रिजल्ट। एंड अगर आप भी इसमें एग्ज़ाम दिए थे तो आप ज़रूर हमको एक बार कमेंट करके बताइए क्या आप शॉर्टलिस्ट हुए हैं या नहीं। यहाँ पे रिजल्ट से पहले आपको एक बार नोटिफिकेशन दिखा दें। ये नोटिफिकेशन जो था आया था उनतीस चार दो हज़ार बाईस, लास्ट डेट थी फॉर्म भरने की। एंड ये जो फॉर्म था ये आपका देख सकते हैं directorate of construction service and state management की तरफ से निकाला गया था। एंड इसमें जो वैकेंसी थी आप देखिए टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी जो टेक्निकल ऑफिसर सी की थी वो तीन थी। एंड यहाँ पे जो साइंटिफिक असिस्टेंट की वैकेंसी थी वो टोटल दस थी और टेक्नीशियन की जो बी पोस्ट थी वो थी टोटल बीस वैकेंसी यहाँ पे थी। इसमें साथ साथ तीन जो है बैकलॉग वैकेंसीज भी थी। टेक्नीशियन बी में प्लम्बिंग, कारपेंट्री, मेसनरी, फिटर और एयर कंडीशनिंग, इसके साथ साथ इलेक्ट्रिकल के कैंडिडेट्स ने फॉर्म अप्लाई किए थे। अब यहाँ अगर रिजल्ट की बात करें तो ये पब्लिश हुआ रिजल्ट ऑफिशियल वेबसाइट पे। डिस्क्रिप्शन में हम लिंक दे देंगे, आप डायरेक्ट भी डाउनलोड कर सकते हैं, या आप चाहें तो tech study ITI Telegram channel है वहाँ पे ज्वाइन हो जाएँ, वहाँ पे हम सारे रिजल्ट की अपडेट या इसका पीडीएफ आपके साथ शेयर कर देते हैं। यहाँ पे अगर बात किया जाए तो नोटिफिकेशन मार्च में आया था, उनतीस अप्रैल तक फॉर्म भरे गए थे एंड 18 सितंबर 2022 को इनका दो स्टेज में टेस्ट कंडक्ट हुआ था। ठीक है, एक पहला स्टेज था प्राइमरी स्टेज जिसे कहते हैं, अगला था एडवांस स्टेज। तो स्टेज वन एंड स्टेज टू दो एग्जाम आपके हो चुके हैं। अभी स्टेज थ्री यहाँ पे बाकी है। अब स्टेज वन और स्टेज टू में यहाँ देखिए इन्होंने पूरा डेटा दे दिया, बहुत ही साफ़ सुथरा डेटा एकदम यहाँ पे रिलीज़ हुआ है वेबसाइट पे कि टेक्नीशियन बी प्लम्बिंग में अगर आप देखें चौवन कैंडिडेट को बुलाया गया था, इकतालीस कैंडिडेट स्टेज वन में अटेंड किए थे एंड अट्ठारह जो है स्टेज टू को अटेंड किए, क्योंकि जिन्होंने यहाँ पे स्टेज वन क्वालिफाई किया वही स्टेज टू में पहुँच पाए थे। टेक्नीशियन बी कारपेंट्री में सत्तर में सैंतालीस अटेंड किए, चौबीस इसमें। यहाँ आप देखेंगे चौवालीस में अट्ठाईस, फिर चौदह। फिटर में एक सौ चौवालीस कैंडिडेट को बुलाया गया था, तिरानवे पहुँचे थे, छिहत्तर ने स्टेज टू तक क्वालिफाई किया है। एंड एयर कंडीशनिंग में सत्ताईस में तेरह और यहाँ पे वन फोर्टी थ्री। इलेक्ट्रीशियन में थोड़े ज़्यादा कैंडिडेट हैं। तो अभी अगर आप यहाँ देखेंगे टोटल दो सौ अट्ठासी कैंडिडेट जो हैं वो स्टेज टू क्वालिफाई कर चुके हैं। एंड इसके साथ साथ अब यहाँ पे क्या लिखा गया है, स्टेज वन में एक क्वेश्चन जो था ना उसका एक्चुअल में रॉन्ग था क्वेश्चन, तो उसके क्या किए गए, जो आंसर रॉन्ग थे उसका सभी को बराबर नंबर, तीन नंबर सबको एज अ बोनस नंबर दे दिया गया है।
एंड मार्क्स लिस्ट भी यहाँ पे जारी की गई है। इसके साथ ही साथ जो कैंडिडेट अब स्टेज टू क्वालिफाई कर गए हैं, स्टेज टू में कौन कैंडिडेट क्वालिफाई किए उनका भी यहाँ नाम दिया गया है। इन्हें अब जो है ट्रेड और स्किल टेस्ट के लिए बुलाया जाएगा वन रेशियो फाइव में, मतलब एक पोस्ट के लिए पाँच कैंडिडेट को यहाँ पे कॉल किया जाएगा। एंड ट्रेड या स्किल टेस्ट आपका गो या नो गो बेसिस पे होगा, इधर आप क्वालिफाई करेंगे अदरवाइज़ आप उसमें रिजेक्ट कर दिए जाएंगे। एंड इसके बाद जो है स्टेज टेस्ट जो जो पास करेंगे थर्ड वाला जो ट्रेड टेस्ट है, उसके बाद स्टेज टू में जो नंबर स्कोर किया आपने उसके बेसिस पे यहाँ जो है मेरिट लिस्ट बनाई जाएगी। नीचे देखेंगे एनेक्सर वन है जिसमें स्टेज वन और स्टेज टू में कौन कितने नंबर जो है कितने नंबर का था एंड कितना परसेंट जो है आप स्कोर किए हैं वो यहाँ पे दिया गया है। आप देख सकते हैं स्टेज टू में इन्होंने हंड्रेड नंबर स्कोर किया है एंड परसेंटेज ओवरऑल जो बन के फिर आ रहा है वो यहाँ पे बताया जा रहा है कि इनका जो है छाछठ परसेंट I think बन रहा है। स्टेज टू ज़्यादा नंबर का था, सॉरी यहाँ पे ये छाछठ परसेंट बना, इन्होंने हंड्रेड नंबर स्कोर किया है यहाँ पे। तो अप्रॉक्स स्टेज टू जो था एक्चुअल में वो जो है वन फिफ्टी नंबर का लिया गया था आपका टेस्ट, नोटिफिकेशन में आप देख सकते हैं। तो यहाँ पे प्लम्बिंग का है रिजल्ट, आप देख सकते हैं ये जो टोटल कैंडिडेट हैं जो कि क्वालिफाई हुए हैं स्टेज टू को। ठीक, नीचे अब आप देखेंगे ये बहुत ही कम को क्वालिफाई हो गए हैं क्योंकि एसटी कैंडिडेट थे और कैंडिडेट थे नहीं, तो मेरिट यहाँ पे देखिए कितनी कम गई है। यहाँ पे अगर आप मेरिट देखेंगे टोटल तो ये चौदह नंबर पाए हैं सिर्फ, तब भी ये क्वालिफाई हैं नौ परसेंट नंबर पा के डेढ़ सौ में। इस तरह से आप नीचे देखेंगे दूसरा ट्रेड है, इसमें भी दिया गया है। इसमें भी अगर आप एसटी कैंडिडेट के केस में देखेंगे, इवन ओबीसी में भी देखेंगे तो एक कैंडिडेट का यहाँ पे बहुत कम गया है जो कट ऑफ है। ये कैंडिडेट शॉर्टलिस्ट नहीं क्योंकि इनके तो माइनस में नंबर आ गए यहाँ पे, इन्होंने बहुत सारे क्वेश्चन गलत कर दिए होंगे। फिर ये मेसनरी का है, इसी तरह आप फिटर और इलेक्ट्रीशियन का देख सकते हैं। एंड इसके बाद आपका एनेक्सर टू है, जो कैंडिडेट सिर्फ और सिर्फ स्टेज टू क्वालिफाई किए गए हैं उनका भी डेटा यहाँ पे दिया गया है। आप देख सकते हैं प्लम्बिंग में अनरिजर्व कैटेगरी का यहाँ पे डेटा दिया गया। अब आप लोग कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि आपका इसमें नाम है या नहीं। एंड इसके साथ साथ आप देखेंगे फिर ओबीसी कैटेगरी में इतने candidate short list and ST में एक कैंडिडेट है। क्योंकि इसमें क्या किया गया, जैसे अब आप अनरिजर्व कैटेगरी देखिए, अनरिजर्व कैटेगरी में जनरल कैंडिडेट कोई है ही नहीं, ये सभी जो हैं इनका नंबर क्योंकि अच्छा था इसलिए ये अनरिजर्व कैटेगरी में सभी फाइट कर गए। आप एंड आप नीचे देख सकते हैं सभी कैंडिडेट ओबीसी में फाइट किए हुए हैं। अगला जो टेक्नीशियन बी कारपेंट्री, यहाँ पे भी आप देखेंगे जनरल कैंडिडेट सिर्फ दो हैं रिजर्व में, बाकी सभी ओबीसी कैंडिडेट इसमें फाइट किए हैं। इसी तरह आप देख सकते हैं अगर इसमें इसमें भी जनरल कैंडिडेट सिर्फ एक है, बाकी सभी ओबीसी जो है वो जनरल कैटेगरी यानी अनरिजर्व कैटेगरी जो ओपन कैटेगरी होती है उसमें इन्होंने फाइट किया है। सेम कंडीशन फिटर का भी है, ईडब्ल्यूएस कोटे में यहाँ पे पाँच कैंडिडेट हैं, बाकी जो है अनरिजर्व कैटेगरी अगर यहाँ देखेंगे इसमें भी सिर्फ एक कैंडिडेट हैं।
एंड इसी तरह आप देख सकते हैं इलेक्ट्रिकल में भी जनरल कैटेगरी के सिर्फ दो कैंडिडेट है, बाकी सभी ओबीसी का, क्योंकि मेरिट अच्छा था इसलिए यहाँ पे ये फाइट किए हैं। तो आप लोग देख लीजिएगा, अपना इसमें रिजल्ट चेकआउट कर लीजिएगा। एंड जल्दी ऑफिशियल वेबसाइट पे इसका अपडेट आ जाएगा ट्रेड या स्किल टेस्ट का, तो आपको हम जानकारी दे देंगे। एंड आप ट्रेड और स्किल टेस्ट में जो आपका प्रैक्टिकल होता है ना वो आपसे कराया जाता है, तो प्लीज़ आप लोग उसको थोड़ा सा अपना स्ट्रॉन्ग कर लीजिए इस पीरियड में अगर आप शॉर्टलिस्ट हुए हैं तो। एंड अगर आप अभी इसमें शॉर्टलिस्ट नहीं हो पाए, डिसअपॉइंट नहीं होना है, और भी वैकेंसीज आई हैं, अपनी तैयारी करते रहिए, उनके फॉर्म अप्लाई कर दीजिए लेटेस्ट वीडियोज़ को चेक करके, जिससे कि आपका किसी न किसी में अच्छे से सिलेक्शन हो सके। Thank you very much.